हेलो फ्रेंड्स, तो आप सभी का स्वागत है आपके अपनी यूट्यूब चैनल Mr Quant पर। आज मैं उन स्टूडेंट के लिए वीडियो लेकर आया हूँ जो काफ़ी परेशान है अपनी English को लेकर। वो बोलते हैं कि सर हमारी English काफ़ी कमज़ोर है और हमारा सपना है बैंकिंग में जॉब करने का, तो उनका सपना कैसे पूरा होगा, तो ये वीडियो आप स्टार्टिंग से एंड तक देखिए, ये स्पेशली आपके लिए बनाई गई है। और वो भी मैंने यहाँ पर समय भी लिखा है पाँच माह, इसका मतलब तो पाँच महीना ही है, कम ज़्यादा नहीं आपके लिए, ठीक है। फॉर्म भरने से लेकर फर्स्ट SALARY तक की जो पूरी कहानी है वो मैं आपको यहाँ पर बताने वाला हूँ। चलिए देख लेते हैं क्या-क्या कहानी है और मैं किस तरीके से आपको बताने वाला हूँ, उसको यहाँ पे आप डिटेल में सुनते रहिए। सुनिए, सबसे पहले कि सर जो आप बताने वाले हो वो कौन सा फॉर्म है, कौन सा बैंक का है, तो सबसे पहले वो फॉर्म है बैंक कौन सी का, RRB PO. से पाँच महीने बचे हुए हैं आपके RRB PO के एग्जाम में। एग्जाम की डेट भी बताऊंगा, फॉर्म का भी बताऊंगा आपको कब है। तो सुनिए, सबसे पहले अगर मैं EXAM DATE की अगर बात कर लेता हूं और आरआरबी की बात कर लेता हूं, पहले आरआरबी का बता दें तो देखिए आरआरबी क्या है कि जो ग्रामीण बैंक होती हैं वो आरआरबी के थ्रू आपको जाना है। उसमें आप पीओ की पोस्ट पे भी जा सकते हो और क्लर्क की पोस्ट पे भी जा सकते हो। पीओ पोस्ट वहां पर पीओ लिखकर नहीं आएगा, वहां पर स्केल वन लिखा आएगा, वो स्केल वन आपके लिए, ठीक है। तो वहां पर हमें पीओ का यहाँ पे ट्राई करना है। अगर मैं EXAM DATE की बात करूं स्टार्टिंग में, EXAM DATE की मैं इसलिए बात कर रहा हूं ताकि आपका प्लान बने EXAM DATE. और ये कहेंगे कि सर ये उनके लिए क्यों कह रहे हो कि जिनकी English कमजोर है, तो मैं बताता हूं ये उनके लिए क्यों है। बाकी का अगर आप कोई भी बैंकिंग का एग्जाम देते हो उसमें English आती ही आती है, लेकिन आरआरबी का जो एग्जाम है आरआरबी का, तो आरआरबी का जो प्रीलिम्स आपका होने वाला है, जो आपका प्रीलिम्स होने वाला है, प्रीलिम्स में आपके चालीस क्वेश्चन तो वहां पर आने वाले हैं quant के, ठीक है। और जो चालीस क्वेश्चन हैं आपके वो आने वाले हैं आपके केवल और केवल reasoning के। जब आपको प्रीलिम्स में ये दो सब्जेक्ट मिलने वाली हैं तो English का काम ही नहीं है भाई। अगर आपकी quant और reasoning अच्छी है तो आप कर सकते हो, नहीं है अच्छी तो मैं बताऊंगा कैसे अच्छी करनी है, एंड तक जुड़ें। अब बात कर लेते हैं कि सर मेंस में क्या होगा, तो अरे मेंस में कुछ नहीं होगा। मेंस में वही है आपकी एक तो सब्जेक्ट आने वाली है यही मैथ यानी कि quant आपकी, ठीक है।
आपकी quant आने वाली है, सेकंड आपकी reasoning आने वाली है, थर्ड आपकी जैसे कि बात करें तो जीए आने वाली है, और अगली बात करें तो यहाँ पर आपका कंप्यूटर के क्वेश्चन आने वाले हैं। कंप्यूटर के बाद में बात करें तो English आने वाली है। अब कहेंगे सर आ गई ना English, अरे ना, ऑप्शन में भी आएगी हिंदी। आप पेपर के टाइम पर फॉर्म में नहीं भरना है, मैं आपको बताऊँ, हाँ English या हिंदी में से जो आपको वहाँ अच्छी लगे आप वो लैंग्वेज में अपना एग्ज़ाम दे सकते हो। आप मत करो English, आप हिंदी कर लो, कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। बराबर मार्क्स की आएगी, चालीस का ही आएगा, चालीस का ही आएगा, कोई दिक्कत नहीं। क्लियर आपको समझ में आया? दूसरा, इसकी जो कट ऑफ की बात करें, अगर प्रीलिम्स का जो पेपर होता है करीब कितने मार्क्स, करीब क्या फिक्स होता है, अस्सी मार्क्स का होता है, और इसकी जो कट ऑफ है करीब वो पचास से पचपन के आसपास में वेरी करती है। दूसरी बात, आरआरबी के जो फॉर्म भरे जाते हैं स्टेट वाइज भरे जाते हैं, पूरा ऑल ओवर इंडिया का एक ही फॉर्म नहीं होता, मतलब स्टेट वाइज भरे जाते हैं। वहाँ की लोकल लैंग्वेज आपको आनी चाहिए। आप इंडिया में किसी भी राज्य से फॉर्म भर सकते हो, उसकी आपको लोकल लैंग्वेज आनी चाहिए। अगर नहीं आती है तो आप फॉर्म तो भर लो, लेकिन जब लास्ट में आपका डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन होगा तो वहाँ पर आपका एक लैंग्वेज टेस्ट भी होगा, तो वो आपको क्लियर करना पड़ेगा। समझ में आया? तो आप उसकी लैंग्वेज सीख सकते हो। जैसे कि आप मानो हाँ राजस्थान से हैं और हम भरना चाहते हैं फॉर्म गुजरात से, तो भर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। अगर आपको लगता है वहाँ वैकेंसी ज़्यादा है आप भर सकते हो, लेकिन ध्यान रखना एंड के दिनों में आप गुजराती जरूर सीखें, ठीक है। चलिए, तो ये तो रहे फॉर्म फिल करने की। बताओ English की प्रॉब्लम हो गई खत्म। अब कहेंगे कि सर मेंस का क्या होता है, तो भैया मेंस होता है, इसमें कितने नंबर का, दो सौ नंबर का होता है, और इसमें जो कट ऑफ है आप अस्सी से नब्बे के करीब में लेकर चलो, अस्सी से नब्बे है ना, अस्सी से कम भी रहती है। ऐसा नहीं है कि मैंने ये बोल दिया हर साल का फिक्स नहीं भैया, अप्रॉक्स में मैं बोल रहा हूँ अस्सी से। बहुत ईजी एग्जाम होता है। बैंकिंग में तीन पार्ट में एग्जाम डिवाइड हैं, एक तो है एसबीआई सबसे हार्ड लेवल, उससे थोड़ा सा इजी आ जाते हैं आईबीपीएस, और और इजी आ जाते हैं तो वो है आरआरबी। सबसे इजी एग्जाम है बैंकिंग का। सबसे इजी में कौन सा गया, पीओ, और उससे भी इजी में कौन सा चला जाएगा, क्लर्क। इसके फॉर्म के डेट की अगर बात करें तो जो फॉर्म फिल होते हैं आपके वो स्टार्ट हो जाएंगे आपके फॉर्म कब से, जून में, ठीक है। एग्जाम कैलेंडर जारी हो चुका है, उसमें आपको डेट एकदम क्लियर क्लियर दे रखी है कि आपके फॉर्म कब होंगे और एग्जाम कब होंगे, वैकेंसी कितनी है ये नोटिफिकेशन अभी नहीं आया है। चलिए, तो ये तो थी इसकी जानकारी। अब कहेंगे कि सर इसमें मेन सब्जेक्ट कौन सी है और मेंस में कौन से वाले पार्ट में से कितने नंबर का आता है, तो सुनिए, इसमें सिर्फ जो quant की बात करें तो साठ मार्क्स का रहता है, reasoning है वो भी साठ की है, जीए की बात करें 40 की है, कंप्यूटर है वो 20 का है और हिंदी या English की बात करें तो 40 की है। इस तरीके से ये बनता है 200। ये यहाँ पर मार्क्स हैं। तो हम ले देकर कह सकते हैं कि सर मैथ और reasoning बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अगर किसी स्टूडेंट ने मैथ reasoning को बहुत स्ट्रॉन्ग कर लिया ना, वो इसमें से कहीं भी नहीं जा रहा है। क्लियर है, समझ में आ गया? यानी कि आपको मैथ reasoning अपना इतना स्ट्रॉन्ग करना है कि ये वैकेंसी आपके हाथ से नहीं आई। फॉर्म का मैंने आपको डेट बता दी, जून जुलाई में भरे जाएंगे। फॉर्म फिल करने के बाद में इसमें प्रोसेस क्या क्या है भैया, पहले आपका प्रीलिम्स होगा, उसके बाद में आपका मेंस होगा। अगर आप पीओ का फॉर्म फिल करते हो तो, तो आपका इंटरव्यू होगा, ठीक है। और अगर आपने क्लर्क का फॉर्म फिल किया है तो कोई इंटरव्यू नहीं है, आपका होगा पहले प्रीलिम्स। लेकिन अगर इसके प्रीलिम्स की बात करें तो इसकी जो प्रीलिम्स की कट ऑफ है वो ध्यान रखना 70 प्लस ही जाती है। अब वो क्यों जाती है? क्योंकि इतना इजी आता है, इतना इजी आता है जिसकी कोई हद नहीं है, अनलिमिटेड इजी आता है। तो नॉर्मल है, स्टूडेंट कर डालते हैं, 70 प्लस ही जाती है सभी स्टेट की लगभग, ठीक है। एक दो की 70 से एक दो कम भी हो सकती है, 68 वगैरह ऐसे भी हो सकती है भाई। अगर कहीं वैकेंसी ज़्यादा आ गई, फॉर्म फिल वहाँ से कम है, तो वो वाला इशू भी हो सकता है, ठीक है। अप्रॉक्स में आप 70 प्लस ही मान के चलिए, है ना। चलिए, तो ये तो क्लर्क और पीओ की कहानी हो गई। मेंस की बात करें क्लर्क में तो सेम टू सेम आता है, बस इंटरव्यू नहीं होता। आप मेंस पास कर लीजिए, आपके हाथ में सीधी जॉब है। लेकिन अगर आप पीओ में जैसे कि क्लर्क पीओ का भरते हो तो आपको इंटरव्यू देना पड़ेगा। अब बात कर लेते हैं कि सर जॉब लगने के बाद में SALARY कितनी है। तो SALARY की अगर हम बात करें तो क्लर्क में जब आप जाते हो तो क्लर्क में आपकी जो SALARY है वो 30 से पैंतीस हज़ार के आसपास में रहती है। आप इसमें तीस हज़ार के आसपास में ही समझो, तो समझे आप कितने के आसपास में समझिए, 30 के आसपास में आपको क्लर्क में मिल जाएगी। और अगर आप पीओ के, आ, पीओ में जाते हो तो आपकी जो SALARY है वो 50 से 55 पर रहने वाली है। तो ये आपकी SALARY का एक मोटा मोटा आइडिया है, ठीक है। थोड़ा बहुत ऊपर नीचे आपको पता है कि इंक्रीमेंट आते रहते हैं, बढ़ती रहती है SALARY, तो फिर से हो सकता है कि जब आप ये वीडियो देख रहे हो या हो सकता है एक दो दिन में अभी हाँ बढ़ भी गई हो, ऐसा भी कुछ हो सकता है, बट अप्रॉक्स में करीब इतनी की आपके पास में SALARY रहने वाली। बैंक में रहते हुए स्केल वन में जब आप लग जाओगे तो आप स्केल टू का दो साल बाद में एग्ज़ाम दे सकते हो, यानी कि आप मैनेजर, सीनियर मैनेजर इन पोस्टों पे भी जा सकते हो। ऐसा नहीं है कि यही आपका लास्ट फ्यूचर, आप आगे भी बढ़ सकते हो। अब इसके बाद बात करते हैं, सर हमको तो सिर्फ मैथ reasoning स्ट्रॉन्ग करना है, इसका मतलब तो मैं कहूँगा बिल्कुल मैथ reasoning ही स्ट्रॉन्ग करना है। तो मैथ reasoning का सोर्स क्या है, सोर्स के लिए सुनिए। मैंने अभी बिल्कुल न्यू बैच स्टार्ट किया है, फ्री ऑफ कॉस्ट है। सबसे पहले तो स्टूडेंट मन में जाता है कि सर कोई चार्ज वगैरह है क्या? नहीं भाई, पहले तो फ्री है। लाइव क्लास लगेगी, लाइव क्लास लगेगी। आ, quant की जो क्लास है, quant की जो क्लास है डेली लगती है नाइन पी एम पर।
ठीक है। इसके बाद में reasoning की जो क्लास है वो भी लाइव है। reasoning की जो क्लास है वो आपकी लाइव लगेगी थ्री पी एम। ये दोनों क्लास आपकी लगने वाली। इन दोनों क्लासों को आप ज्वाइन कीजिए। आरआरबी के अकॉर्डिंग, RRB PO के अकॉर्डिंग आपके लिए सबसे बेस्ट रहेगी। इसके बाद में सबसे इंपॉर्टेंट होता है सर टेस्ट लगाना। जो आप पढ़ रहे हो डेली की डेली उन क्वेश्चनों का अभी टेस्ट लगाना है। आप अभी कंप्लीट टेस्ट की तरफ जाओगे तो आपको इतनी नॉलेज नहीं है तो आप कंप्लीट टेस्ट लगा नहीं सकते। तो अभी कोई टेस्ट सीरीज के पीछे मत भागिए, अभी नॉर्मली टेस्टों को स्टार्ट कीजिए। जो मैं क्या करता हूँ, ऐप के अंदर अपने जो ऐप है उस पर डाल देता हूँ। ऐप का नाम है Mr Quant. आप ये इंस्टॉल कीजिए और इंस्टॉल करने के बाद में आप बैंक, बैंक quant वाले बैच में जैसे ही जाओगे तो आपको वो कुछ रुपए मांगेगा, आपको नहीं देने हैं। वहाँ पर आप फ्री करने के लिए वहाँ पर प्रोमो कोड लगा दो। प्रोमो कोड लगा दोगे आप, वहाँ पर आपके लिए फ्री हो जाएगा quant 250, ठीक है। जैसे ही प्रोमो कोड लगाओगे आपके लिए फ्री हो जाएगा, आप टेस्ट लगाइए। इसके अलावा डेली अगर कोई और भी न्यूज़ चाहिए तो एक काम करो, आप Telegram Channel है वो ज्वाइन कर लो, ठीक है। Telegram Channel भी Mr Quant के नाम से ही है। फिर भी अगर आपको नहीं मिल रहा है तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैं उसकी लिंक दे देता हूँ। चलिए, तो जिन भी स्टूडेंट को ये जो जानकारी है बड़ी काम की लगी है, अपनी काम की है, तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलें और बेल आइकन दबा लेना, क्योंकि वीडियो के जो नोटिफिकेशन है वो आपको मिलते रहेंगे। अब मिलते हैं हम सीधे क्लास के अंदर।